हम आपको वर्चुल युनिवरसिटी में ओनलाइन आड्मिशन के लिए अपलाई करने का तरीका बताते हैं सबसे पहले वर्चुल युनिवरसिटी की वेब साइट खोल लीजिए www.vu.edu.pk अड्मिशन के लिए अपलाई करने के लिए आप युनिवरसिटी की मेन वेब साइट पर मौझूद अड्मिशन के मेन्यू में अपलाई ऑनलाइन पर क्लिक करके भी आप अड्मिशन पोर्टल में दाखिल हो सकते हैं Virtual University तमाम Admissions सिर्फ आनलाइन करवा रही है Admissions Portal में दाखिल होते ही आपके सामने ये पेज खुलेगा आपको Right Side पर कुछ लिंक्स नजर आ रहे हैं जो आपको Admissions के हवाले से मुतलगा Information फरहम करेंगे Left Side से Existing User के सेक्शन से आपको Login करके Online Apply करना है अगर आपने अभी तक अपना अकाउंट नहीं बनाया तो नीचे New Registration के सेक्शन में आईए यहां पहले अपनी Nationality और नाम एंटर कीजिए इसके बाद अपना CNIC या Bay Form नंबर एंटर कीजिए CNIC या Bay Form नंबर एंटर करते हुए बहुत इहत्याद कीजिए क्योंकि यह बाद में तबदील नहीं हो सकेगा यह CNIC या Bay Form नंबर आपका अपना होना चाहिए अपने वालिद, वालिदा या खांदानी सरबरा का CNIC मत एंटर करें बाद अज़ा अगर यहां एंटर किया गया CNIC या Bay Form नंबर आपके कवाइफ के साथ मैच ना हुआ तो आपका Form एकसेप्ट नहीं होगा इसके बाद आपने अपना इमिल आडरेस और मोबाइल नंबर एंटर करना है अगर आपने अभी तक अपना इमिल आडरेस नहीं बनाया तो नीचे दिया गया Create an Email Account का लिंक आपको Gmail पर ले जाएगा जिसके जरीए आप एक निया इमिल आडरेस बना सकते हैं जब आप इमिल आडरेस बना चुकें तो यहां पर वो इमिल आडरेस एंटर करना होगा इसके बाद आप जो भी पासवर्ड रखना चाहें वो एंटर कीजिए यह पासवर्ड minimum 8 और maximum 20 characters का होना चाहिए और इसमें एक Upper, एक Lower, एक Numeric और एक Special Character जरूर होना चाहिए Sign Up पर क्लिक कीजिए Sign Up पर क्लिक करते ही आपके सामने ये Alert Message आएगा और जो इमिल आडरेस आपने Register करते हुए एंटर किया था उस पर आपको Virtual University की जानिब से एक Email Receive होगी उस Email को खोलने पर आपको एक Activation Link नज़र आएगा उस लिंक पर क्लिक करते ही आपके सामने एक Window Open होगी जिस पर आपको Email आडरेस वेरिफाई होने का Message नज़र आएगा अब वापस Online Admission Portal में आईए और यहाँ पर अपना CNIC या Bay Form Number एंटर कीजिए जो Password आपने Register करते हुए मखसूस किया था वो एंटर कीजिए और Sign In कीजिए अगर आप अपना Password भूल गए हो तो Forgot Your Password का लिंक इस्तमाल करते हुए आप अपना Password दुबारा हासिल कर सकते हैं इसके बाद Sign In पर क्लिक करने से आप Online Admission Portal में दाखिल हो जाएंगे यहां पर सबसे उपर आपको Home का लिंक नजर आ रहा होगा किसी भी सेक्शन से वापस इस पेज पर आने के लिए आप Home का लिंक इस्तमाल कर सकते हैं My Applications के साथ आपको Instructions का लिंक नजर आ रहा होगा Instructions के सेक्शन में आपको Online Apply करने के मुतालिक तमाम हिदायात English और Urdu Versions में पराहम की गई हैं इसके बाद आपको नीचे एक लिंक नजर आ रहा होगा Click Here to Apply for New Program इस लिंक पर क्लिक करके आप दाखले के लिए Online Apply कर सकते हैं आपके सामने Admission Form खुल चुका है जिसमें आपको कुछ Sections नजर आ रहे हैं इस पेज पर आपको 6 Sections नजर आ रहे हैं इनमेंसे हर Section में मुतलका Information फराहम करने से आपकी Application सब्मिट हो जाएगी अब हम पहले Section Program Selection की जाने पढ़ते हैं Program Selection में सबसे पहले आप Study From की Option सिलेक्ट करेंगे अगर आप पाकिस्तान में मुकीम हैं तो Within Pakistan और अगर आप पाकिस्तान से बाहर रहते हैं तो Outside Pakistan की Option सिलेक्ट करें आउटसाइड पाकिस्तान की Option सिलेक्ट करने से आपके सामने ये पेज़ खुलेगा जिसमें इम्तिहान देने के तरीके से मुतालिक तमाम कवाइद जवाबत दर्च हैं ये सारी Information पढ़ने के बाद I Accept पर क्लिक कीजिए और Proceed to Next Step पर क्लिक कर दीजिए अगर आप पाकिस्तान में मुकीम हैं तो ये Option मत सिलेक्ट करें Virtual University के चंद डिग्री प्रोग्राम्स बिल खसूस Biological Sciences के डिग्री प्रोग्राम्स सिर्फ पाकिस्तान में मुकीम लोगों को ही आफ़र किये जाते हैं इस वक्त हम Form Within पाकिस्तान की Option को सिलेक्ट करते हैं इसके बाद प्रोग्राम के सेक्शन से अपना मुकरर करता डिग्री प्रोग्राम सिलेक्ट करें डिग्री प्रोग्राम सिलेक्ट करने के बाद स्टडी प्रोग्राम सिलेक्ट कीजिए अब स्टडी आट के सेक्शन में अपनी सहूलत के मुताबिक Option सिलेक्ट कीजिए असर नहीं पड़ेगा तमाम options का fee structure यकसा हैं और तमाम options को एक ही fee charge होगी अगर आपके पास computer, laptop या smartphone के साथ अच्छी connectivity यानि अच्छा internet connection मौझूद है तो आप study at home की option select कर सकते हैं अगर आपके पास ये सहूलियात मौझूद नहीं है तो आप virtual university का कोई भी campus जो आपके करीब तरीन हो select कर सकते हैं Virtual university के campus की दो categories हैं एक, virtual university own campus जिसमें ये सहूलियात आप तब भी ले सकते हैं अगर आपका status at home है तहाम दूसरी category, private virtual campus में आप ये facility study at home के status के साथ नहीं ले सकेंगे लहाजा अगर आप virtual university के private campus में ये सहूलियात लेना चाते हैं तो virtual university campus select कीजिये इसके बाद अपना शहर select कीजिये शहर select करने के बाद, preferred campus के drop-down menu से इस शहर में मौझूद virtual university के तमाम campuses की फेहरिस्ट आपके सामने खुल जाएगी यहाँ पर अपना preferred virtual university campus select कीजिये लिस्ट ओव virtual campuses select करके आप वी यू के तमाम campuses की फेहरिस्ट और मैप पर इनकी location देख सकते हैं campus selection के बाद, नीचर मौझूद camera के icon पर click करके, मखसूस campus की तसावीर भी देख सकते हैं अब save and move to next step पर click कीजिये अब हम form के दूसरे section, personal information की जानिब चलते हैं यहां पर candidate information में अपना पूरा नाम, gender, तारीखे पे दाइश, nationality और अपना mobile number एंटर कीजिये अगर आप पहले भी virtual university के student रह चुके हैं तो यहां मौझूद खाने में old v.u student ID एंटर कीजिये old v.u student ID के बाद अपने मुलक और फिर अपने शेहर का नाम सिलेक्ट कीजिये इस form को पूर करते हुए सारी information एहतियात से पूर करें क्योंकि बाद अज़ां किसी भी कवाइफ की दुरुस्तगी के लिए university आप से charge वजूल करेगी इजाफी charges से बचने के लिए अपना नाम, बशमूल spellings, अपनी date of birth और दूसरे कवाइफ अपनी metric की सनद के मताबिक पूर करें इसके बाद आप अपने father या guardian की information परहम करेंगे यहाँ पर अपने वालिद या guardian का नाम, उनका CNIC और mobile number एंटर कीजिये अगला section contact information का है, जहाँ सबसे पहले आप अपने मुल्क का नाम और फिर शेहर का नाम सिलेक्ट करेंगे इसके बाद अपना आर्जी और मुस्तकिल पता फरहम करेंगे इसके बाद education section में आपको अपनी तालीम के बारे में मालूमात फरहम करनी है याद रखें कि इस section में आप अपनी असनाद, degrees या certificates पर दिये गए मार्क्स ही एंटर करेंगे बलत मार्क्स एंटर करने की सूरत में आपका form reject हो जाएगा नेक्स section professional education का है, जिसमें अगर आपके पास कोई professional degree है तो वो एंटर कीचिये अगले section में आपको अपनी employment के हवाले से information फरहम करनी है Others के section में आपको कुछ दीगर मालूमात फरहम करनी है How did you first know about Virtual University of Pakistan में? मतलका option select कीजिए कि आपको सबसे पहले Virtual University of Pakistan के बारे में कैसे मालूम हुआ अगर आप शोदा के लवाहिकीन में शामिल हैं तो यहां मौझूद icon पर क्लिक करके शोदा concession के लिए मुतलका form, recommendation letter और affidavit जमा कराएं इसके बाद save and move to next step पर क्लिक कीजिए अब हम admission form के तीसरे मरहले पर पहुँच चुके हैं अगर आप need based scholarship पर apply करना चाहते हैं तो yes का option select करके नीचे दिये गए form को पुर कीजिए याद रहे कि आपको ये scholarship सिर्फ इस सूरत में मिल सकती है अगर आप इसका form अपने admission form के साथ जमा कराएंगे Virtual University of Pakistan शोदा के बच्चों और बेवा को भी fee concession पराहम करती है अगर आप need based scholarship पर apply नहीं करना चाहते तो no का option select कीजिए और save and move to next step पर click कर दीजिए अब हम form के चौते हिसे पर आ चुके हैं अगर आप course exemption या credit transfer के लिए apply करना चाहते हैं तो मुतालगा option select कीजिए वो तलबा जो पहले से दो साल के degree program यानी बिये बियसी का इमतिहान पास कर चुके हैं और अपनी तालीम 16 साल तक लेके जाना चाहते हैं वो भी entry option के साथ BS program में दाखला ले सकते हैं ऐसे तालब इलमों को चाहिए के फॉर्म के इस हिस्से में तीसरी option को select करें course exemption form को fill करते हुए virtual university की website पर दी गई हदायात या course exemption policy ज़रूर पढ़ लीजिए course exemption form को जमा करने के लिए आपको एक fee भी charge की जाएगी ये form उस वक्त तक accept नहीं होता जब तक आप ये fee जमा नहीं कराएंगे अभी हम no की option को select करते हैं और save and move to next step पर click करके next section की जानेब जाते हैं अब हम upload documents के step पर आ चुके हैं इस step पर आपने अपने तमाम original और genuine documents scan करके upload करने हैं सबसे पहले browse पर click करें अपना मुतलका document select करें और upload now पर click करें तमाम documents का सिर्फ front view upload कीजिए अगर तालीमी असनाद के इलावा आपके कोई skills के या professional documents हैं तो उनको यहाँ upload कीजिए ख्याल रहे कि किसी भी document का size 1MB से ज्यादा नहीं होना चाहिए अगर कोई भी document आगे जाकर वलत या fake पाया गया तो university आपका दाखला किसी भी वक्त cancel कर सकती है और आपको black list भी कर सकती है ब्लाक लिस्ट होने की सूरत में आप शायद किसी और university में भी दाखला ना ले सकें documents upload करने के बाद move to next step पर क्लिक कीजिए अब हम admission form को submit कराने के लिए last step पर पहुँच चुके हैं इस से पहले कि हम इस admission form को submit करें आईए हम इस application का status देख लेते हैं home पर क्लिक करने से यहाँ आपके सामने इस application form का status आ जाएगा इस step पर अगर आप अपना prospectus खरीद चुके हैं तो yes को select करें yes को select करते ही आपकी स्क्रीन पर दो options आ जाएंगी आपकी खरीदी गई prospectus के front page पर serial number और scratch number दिये गए है prospectus पर scratch number वाले खाने को scratch करकर number हासिल कीजिए और serial number और scratch number यहाँ पर enter कीजिए यह prospectus virtual university के तमाम campuses से दस्तियाब है अगर आपने अभी तक prospectus नहीं खरीदा तो no का option select कीजिए application submit कराने से पहले एक बार फिर अपने कवाई और original documents चेक कर लीजिए इसके बाद आप declaration देंगे कि तमाम information बिलकुल सही फराहम की गई है I agree पर click कीजिए और review your application कीजिए application submit कराने से पहले एक बार अपने कवाई और original documents चेक कर लीजिए इसके बाद submit application पर click कर दीजिए अब आपका form या accept होगा या reject होगा अगर आपका form किसी document की वज़ा से या किसी और वज़ा से reject होता है तो आप एक निया prospectus या निया voucher लेकर निया form जमा करा सकते हैं इसके बाद आपको एक notification मिलेगा जो ये verify करेगा कि आपकी application जमा हो चुकी है इसके बाद आप अपना voucher लीजिए और अपनी prospectus fee जमा कराईए अगर आपने prospectus नहीं खरीदा था तो यहाँ पर इस fee जमा कराने के हवाले से कुछ links नजर आ रहे हैं यहां आपको एक cloud का icon नजर आ रहा है जब आप fees जमा कराएंगे तो यह icon खुद बखुद नजर आना बंद हो जाएगा अगर आपने fee मकरर करदा bank में अस खुद जाकर जमा कराई है और यह cloud का icon गाइब नहीं होता तो आप इस पर क्लिक करके fee receipt की student copy अपलोड कर सकते हैं प्रिंट voucher पर क्लिक करके आप ये चलान form हासिल कर सकते हैं दिये गए banks में से किसी bank या टेलेन और easy पैसा या ओमनी दुकान के जरिए आप ये चलान जमा करवा सकते हैं अगर आप bank में चलान जमा कराने की बजाए घर बैटे और online payment करना चाहे तो pay online पर क्लिक कीजिए यहां पर कुछ मतलगा information फराहम करने के बाद आप घर बैटे अपने debit या credit card के जरिए prospectus की fee जमा करवा सकते हैं एक बात का खयाल रखें कोई भी रखम, bank या मखसूस करदा चैनल्स में ही जमा करवाएं Virtual University of Pakistan किसी और को authorize नहीं करती के वो आप से पैसे वसूल करें बात अज़ां किसी नुकसान की सूरत में Virtual University जिमेदार नहीं होगी उमीद करते हैं आपको online admission form जमा कराने में कोई दुश्वारी पेश नहीं आएगी अगर form जमा करवाते हुए आपको कोई दुश्वारी पेश आए तो अपने करीबी campus से रहनमाई हासिल करें या info desk के इन numbers पर call करके मालूमात हासिल करें 0304 111 0880 या troll free number 111-880-880